Hello my dear students, welcome to my channel Adoflix Academy, मैं आविन कुमार, आप लोग अश्वागत करता हूँ और आज हम लोग अपने B.A.C.O.N.R.S. Agriculture जो हमारा प्रोग्राम है, उसके अंत्रगर्थ जो हमारा syllabus weed management है उसका आज हम लोग lecture 2, जो topic है हमारा classification of weeds, हम लोग उसका अज study करेंगे तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं, हमारा जो topic है, पहला क्या है, classification of weeds according to life cycle या उसी को हम लोग ये भी कहते हैं, कि depending upon their life cycle, या based on ontogeny ontogeny का मतलब वही होता है, जीवन चक्र के अधार पे जो हमारे खर्पतवार है, उनका जो अवरगी करन हुआ है उसको आज हम लोग study करेंगे, चलिए हम लोग देखते हैं, पहला हमारा क्या है, annual weeds है, जिसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, वारसिक खर्पतवार, और यह definition क्या लिखा हुआ है, यह ऐसे खर्पतवार होते हैं, जिनका जो जीवन चक्र होता है, वो एक season में ही, या एक साल में complete हो जाता है, और वो देद कर जाते हैं, इसके अंत्रगर्थ कौन से हैं पहले, खरीफ annuals या खरीफ weeds, जो खरीफ season में, जो खरीफ फसल लगाते हैं, उस मौसम में जो खर्पतवार निकलते हैं, हमारे फसल के साथ, उसके बारे में हैं, क्या लिखा हुआ है, they appear with the onset of monsoon, monsoon क जब आती हैं, जून और जून में, फर्स्ट जून तक राइब हो जाता है, हमारे देश में सबसे पहले कहां पर स्टार्ट होता है, केरला में, and they complete their life cycle when renecesion is over, जब renecesion खतम, renecesion जब over हो जाता है, तब यह अपना life cycle complete हो जाता है, कब होता है renecesion over, October और November तक, और जब दुद्धी खास हो गया, मात हो गया, चीमन चारा हो गया, पार्थेनियम, दूसरा कौन सा है, मैं यह एरिस्टेंट्स, रभी एन्यवल्स, जिसे हम तो रभी वीड्स भी कहते है, रभी सीजन में, जो हमारे फसल के साथ, जैसे गहूं हो गया, गहूं के साथ कौन कौन से खरभत्वार आते है है, वह है, क्या लिखा हुआ है, दोस्तों, रभी आपक्टूर रियुर्ण साइकल लिंटर सीजन, या ऐसे खरभत्वार होते है, जो अपना जो इनका ञालाइब साइकल होता है, जो जिवन चकर होता है, ए ठंड के मौसम में यह ओवक्लिट करते है, अगलं से सीजन में कौन से अक्टूबर और नॉमबर से प्रवरी तक और इनके में वा सन विल ओ से कौमट नेम लोगर इंगं है जिसे उम लोग बर्टैंगह दो इम और बत्वगास भी कहते हैं घोल हो गया उसका बटन का नेम क्या है पॉटूला का ओल रास्या या वाइल्ड ओट जंगली जो जिसे भी हम कहते हैं अगला क्या है हमारा समर एनुवल्स या समर वीड्स क्या लिखा हुआ है देख कंप्लीट देर लाइफ साइकल दूरिंग समर यह ऐसे खरपत्वार होते हैं जो अपनी जो जीवन चक्र होते हैं गर्मियों के मौसम में कंप्लीट करते हैं कब से कब फरवरी से में तक और मैजरूटी अब खरीब सीजन वीड्स ग्रो डूरिंग समर सीजन इन इरिगेटेड फार्मिंग जब सिंचित खेती हम लोग करत हैं अगला क्या है यह जितना भी हमने अभी वीड हम लोग पढ़ रहे हैं सब जीवन चक्र के अधारित पर वरगी करण है और एक जाम में कॉस्चन पूछ लिए जाते हैं कि कि राइट डाउन दे क्लासिफिकेशन आफ वीड बेस्ट ऑन या बेस्ट ऑन देर लाइप साइकल अगला कौन सा है इसमें यह किसम अभी है सब यह सब एनुवल में वार्शिखर पतवार में डी नमबर लास्ट कौन सा है इफेमेरल्स जिसे हम लोग कालिक यह यह क्या लि पीरिड से लेकर इनके जो भी रिपरड़क्टिव पीरिड होते हैं और देथे स्टेज होते हैं वह सारे दो से चार विक में कंप्लीट कर लेते हैं कौन-कौन से वीड है इसमें नीर्यूरी घास बटनिकल नम क्या है इसका फालन्थस नीर्यूरी और यह क्या लिखा हुआ इस वीड कंप्लीट से लाइप साइकल विदिन वेरी पीरिड ऑफ 2-4 विक्स दो से चार सबतां के अंदर में उनका जीवन चक्र कंप्लीट हो जाता है यह सब किसमें किसके अंत्रगर थे यह सब एन्यूरी वीट के अंत्रगर थे दूसरा क्या है मैं तो मेरे फ्रेंश बा करने के लिए they complete their vegetative growth in first year पहले सीजन में क्या करते हैं साल में इनके vegetative growth होते हैं और अगले सीजन में क्या होता है दे प्रडूस प्लावर अगले सीजन में क्या होते हैं इनके हादना ऩोन यह कॉमन नेम और इसका बप्रण के लिगडर दिल जी से मिखने अगला यह है जंगली गोभी जिसका बपर नेम क्या है और यह सब्सक्रेंग है किसमें है कौन सा है मतलब इसी की अंत्रवा अंत्रगर्थ जीवन चक्र के अनुसार प्रेनियल वीड्स इसका हिंदी क्या होता है बारा मासी खर्पत्वार इसका में क्या लिख हुआ है दे कंटिन्यू और ग्रो फॉर मोर देन टू यर्स और सेवरल यर्स ठीक है यह क्या है मतलब यह दो साल से ज्यादा या दो साल तक ग्रो होते हैं हमारे फिल्ड में और अपने जीवन चक्र को पूरा करते हैं और इसके अंत्रगर्थ क्या लिख हुआ है प्रेनियल वीड्स जो होते हैं यह इनके भी और आगे क्लासिफिकेशन है किस बेसिस पे एक्कॉर्डिंग टू रूट सिस्टम तो माइडियर प्रेनियल वीड्स क्लासिफाइड एज देफ्ट प्रूट सिस्टम मतला जड़ के अधार पे कौन से खर पत्वार के जड़ होते हैं मिट्टी के अंदर कितने गहराई तक रहते हैं उस अधार पे इनका वर्गी करन हुआ है कौन जैसे कि पहला क्या है सैलो रूटेड प्र जैसे खर पत्वार जिनके जड़ होते हैं जड़ होते हैं 20-30 cm तक मिट्टी में रहते हैं वही लिखा हुआ है दोस प्रेनियल वीड्स हैविंग अबाउट 20-30 cm डीप रूट सिस्टम और कल्ड सैलो रूटेड प्रेनियल वीड्स जैसे एक्जामपल हर याली साइनोडों जो हम दूब घास कहते हैं क्वैक ग्रास एग्रो फाइरन रिपेंस अगला क्या है दोस्तों डीप रूटेड प्रेनियल्स क्या लिखा हुआ है वीड्स हैविंग अबाउट वन मीटर और मोर डीप रूट सिस्टम ऐसे खर पत्वार जिनके जड़ होते हैं मिठी के अंदर हैं वैसे को हम लोग डीप रूटेड प्रेनियल्स के अंदर में आते हैं कौन से एक्जामपल है इसमें नट ग्रास साइप्रो रोटूंड जो मोथा घास होता है कॉमन है हम लोग हर्चे के मिल जाता है जॉंसन ग्रास स्वार्गम हैल्फिंस कहते हैं जिसे हम लोग बोटन ला ऐसे ऊंका उतपादन होता है इसके अंतरगरत पहला क्या है सिंपल पॉर्इनियल्स है से खर्पत्वार जो एक वर्च में पादन होता है खर्पत्वार में ऑ जो जहनेरी कैसे आपोत। है इस प्रडूस मॉस्टली गारा उनका अत्पादन होता है घंबल में घंएरी जो सेमले बोटन कल नहीं ताना-केमरा अगनेरी इसका common name है एकासिया जिसका बोटन गल नेम क्या है कैसे स्पीसीज वाइल्ड वेर बोटन गल नेम क्या है इसका जीजीफस स्पीसीज अगला क्या है दोस्तों इसमें बल्बस प्रेणियल मतलब बल्ब के द्वारा जिनका प्रड़क्शन होता है भी खर पतवार का जैसे क्या लिखा हुआ है प्रोपगेट वाई अंडर ग्राउंड पार्ट्स लाइक बल्ब्स राइजों स्टूब और एटीसी आजवल अज सीड्स जैसे कि हम लोग आलू में देखते हैं क्या होता है वह बल्ब के मादम से प्रड़क्शन होता है उसी तरह कुछ ऐसे खर पतवार है यह नट्ट ग्राथ हुआ साइफ्रस रोटन्डर जो मोथ्हागास होते है या जौन शन ग्राथ भी मैेंसे क्रेपिंग् पर्निएस जिनके क्रेपिंग परिनीग ते आप लोग देखे हूंगे कुछ ऐसे खर पतवार होते हैं जो रेंगते हैं मतलब मिट्टी के मिट्टी पर ही रेंगे या किसी पौध के सहारे वो रेंगते हैं उसके द्वारा उनका क्या होता है सीड्स का उत पादन होता है जैसे कौन-कौन से इसमें एक्जामपल हैं परियाली साइनदोन डेक्टाइलन अम्बोसी और चैलिस लेटिफोलिया मैं दियर स्टेंट्स हम लोग आगे देखते हैं और वी जो मारे क्लासिफिकेशन है और कौन से हैं इसमें मतलब इनके निवास अस्थान के अनुसार विक वर्गी करन किये गया हुआ है खरपतवार का क्या है पहला डिपेंडिंडिंग अपन दे प्लेस अफ देर अकरेंस मतलब किस जगह पर यह उत्पन होते हैं पाए जाते हैं पहला क्या है वीड्स ओफ क्रॉप लेंड ऐसे खरप दान जिसे हम कहते हैं दूसरा क्या है दोस्तों इसमें वीड्स ओफ पास्चर एंड ग्रेजिंग लेंड ऐसे खरपतवार जहां पर हमारे जानवर जहां पर अपने घास चरते हैं वह उस छेतर में कौन-कौन से खरपतवार निकलते हैं जिसे पार्थेनियम जिसे हम लों हो गया तलाब हो गया उस छेतर में कौन से खरपतवार निकलते हैं जैसे जल कुम्भी बहुत कॉमन है आप लोग देखते भी होंगे जिसका बोटनिकल नेम क्या है इक और निया क्रेस्पी इस जहां पर भी यह खरपतवार लग जाएगा जल कुम्भी वहां पर उस नदी म इस स्टेम के अनुसार तना जो होता है उसके फिस पर खरपतवार के क्लासिपिकेशन है और पहला इसमें कौन सा है उडी विड ऐसे खरपतवार जिनके स्टेम जो होते हैं अलका हाड होते है कहने है का मतलब पर क्या लिखा हुआ है बीज आर ला-वडी और भी नुज पर मतलłem इंकर जो स्टेम होते हैं हुझा हाट होते हैं सौफ नहीं होते हैं दुसरी क्या है दोस्तों इसमerson स्टेम होते हैं बहुत सौफ्ट होते हैं जैसे कि क्या लिखा हुआ है इसमें मात कॉक्स हो गया कॉंब हो गया कंगी हास हम कहते हैं दूद्धिवास हो गया पार्थेनियम हाजार दाना हम लोग आगे देखते हैं हमारा आगला क्या क्लासिफिकेशन है किस बेसिस पे है एकॉर्डिंग टूद ओरीजिन ओरीजिन मतलब किस देश में कहां पे सबस्वर पर्थम कौन सा खर्पत्वार उत्पन हुआ था उस बेस इन्ट्रोडिवूस्ट और एक्जोटिक विड्स याईसी को हम लोग एंथ्रोफाइट्स भी कहते हैं बीदेशी मतलब बीदेशी खर्पत्वार मतलब कहने का मतलब ऐसे खर्पत्वार जो दुसरे देशों में इनका उत्पती हुआ है उस देश पे हमारे देश में इनका पर हुआ है तो इसमें क्या लिखा हुआ है बहुत है इसमें दोस्तों यह बोल रहा है कि ऐसे खर्पत्वार जो दूसरे देशों से इनका उरिजिन हुआ और और इसे ना किसी माध्यम से बीच आया या उनके कोई ना कोई पार्स क्या हुआ किसी दूसरे एरिया में नए छेतर में आरके अपने आपको स्टेविक्स कर लिया और उस छेतर के लिए क्या हुआ हो इंट्रडूस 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 हो गया इसलिए इनको क्या कहा गया हुआ है बीदेशी घास भी कहा गय और अपने देशों में या किसी भी देशों में इसका वहां पर इंटर्डिउस्ट हुआ दूसरा क्या है सुलानम एलेगैनि फोलियम विथ फूड ग्रेंड यह खाने वाले अनाज के साथ इसका अपने देशों में इसका ओरिजिन हुआ तिसरा क्या है लेंटेना केमरा गहने दूइरी खास कहां से इसका आया सिर्लंका से आया किसके दौरा बाई बड्स के दौरा अगला क्या दोस्तों कोकल बेर गोखुरू जीसे अमयरियम एक नेटीव औरिजीन प्लेस कहां पर है अमेरिका बहत इंपर्टेन्ट दोस्तों कोस्टन से पूछ लिये जाते हैं अगल आपे इसका ओरीजिन है। COCOLROBEER का ओरीजिन प्लेस कहां पर है किस देश से यह इंटøडूच हुआ वांते हैं यह बहारत में कहां से इंट्रडूस हुए है पुर्तिजन के दिवारा हमारे देस में ग्रास फ़ेंके दोस्तों अगला का है जौसन ग्रस है इसका उतपति हुला सब ट्में पहले थी कहां एक्जाम में कोशन पूछ दे जाते हैं कि डिफाइन एलियन वीड्स तो आप डिफाइन करेंगे कि ऐसे खर्पतवार जो दुसरे देशों में इनका विदेशों में इनका उत्पती हुआ और हमारे देशों में इनका इंट्रोडक्शन हुआ किसी माध्यम के द्वारा या चुडिया के द्वारा या कोई ना कोई बीज के द्वारा बीज के साथ मिल के आ गए तो वैसे खर्पतवार को हम लोग एलियन वीड्स भी कहते हैं ठीक है दोस्तों बहुत अशान है अगला ह इसकम हो गया कंगी घास दुद्धी घास हो गया अगहादा हो गया हर्याली हो गया दोस्तों अगला इसमें क्या है फैकल्टेटिव वीड्स और एपफाइट्स बैकल्पिक खर्पतवार क्या लिखा हुआ है डेफिनिशन देखते हैं हम लोग वीड्स वीड्स विच ग्रो किसी भी जगह पे जीस जगह पे मतलग जिस जगह पर खेती नहीं करते हैं उसके अलावे जाए जैसे के लेटवर्य प्रेटफर्म हो गया खोई सरकारेवं हो गया को से आज यह मड्यूंभावा घृफट्वार नेनल जया जो को بोहा है, जैसे को से अग्जाम. पहले कैक्टस कांटे वाले घास होते हैं अगला क्या है दोस्तों इसमें ओब्लिगेट वीड ऐसे खर्पत्वार क्या लिख हुआ है विच ग्रो और ऑकर प्रामरली इन कल्टिवेटेट फिल्ड वेर दे लैंड इस डिस्ट्रिबूटेड यह जो अब्लिगेट वीड होते है उसी पर आसुरित होते हैं दान की खेती करेंगे तबी वह घास आएगा नहीं करेंगे तो घास खेत में नहीं आएगा चंदवेल या दूसरा क्या है गन्वल्बूलस और वेंसिस माइड इस्टेंट्स अगला हम लोग देखते हैं इसमें क्या है नौक्सियस वीड है मतलब नॉक्सियस का मतलब जो बदमास कहने का मतलब होता है हम जो डेफिनिशन देखते हैं क्या लिखा हुआ है दवीड्स वीड्स वीचार अर्ट्रॉबल्सम और डिफकल्टू कंट्रोल आर्ट्रॉल नॉक्षियस वीड्स ऐसे खरपत्वार जो हमारे इक्षा जैनुसार भी हमा बातों को नहीं मानते हैं तो उसी की सेंस में खरपत्वार है जो हमारे एक्षा करूंसार कहीं भी निकल जाते हैं और इंगे कंट्रोल करना ने अंतरण करना बहुत ही मुश्किल होता है जैसे कि एक्जामपल में कौन से है नटग्रास जिसे हरी आली हो गया पार्थेनियम ह जीकते हैं क्या विट्स क्या होते हैं वीड्स विच प्रोडूस्टीज सिड्स डैटर डिफ्कल्ट तू सेपरेट वन्स मिक्षट वीद्विध क्रॉप सीड्सार कल और अब्जेक्स ने वरुट्स ऐसे खरपतवार जिनके बीज हमारे फसल लेके फसल के वीज के साथ मिक् कहते हैं इसके बीज जो होते हैं उट इसमें जंगली ही कहते हैं उसके जो भी मिल जाते हैं तो हमें इंडेंटिफाइब करना बहुत मुश्किल हो जाता है इस दिने क्या कहा हुआ है अगला दोस्तों कौन सा है इसमें इंडस्ट्रियल विड्स नाम से ही समझ में आ रहा है ऐसे खरपतवार जो हमारे इंडस्ट्रीज बिल्νण हो गया हाइवे हो गया रैल वे लाइस हो गया कहीं पर तैलिफ़ोन पोल्स हो गया इलेक्त्रिक पोल्स उगया उसके आस पास में जो खरपतवार निकलते हैं उसे हम क्या कहते हैं इंडस्ट्रियल वीड्स एक्जाम्पल में पार्थेनियम रेस्मेक्ता कटे मात दोस्तों लास्टोन क्या है पॉआजनस वीड्स मतलब जो जहरीले घरपतवार होते हैं जिन्हें अगर हम लोग कंजूम कर ले जा जानवर कंजूम कर ले तो हो सकता है वो देथ भी कर सकते हैं या अचानक कोई न कोई स सरीर में कुछ न कुछ उसमें भीमारी उत्वन हो सकती है जैसे कौन से घास है इसमें पार्थेनियम दातूरा पॉआजन यह भी बहुत ही है सब जहरीले होते हैं तो मैडियर स्ट्रेंट्स यह हमारा आज का दूसरा टॉपिक था क्लासिप्रिकेशन ओफ वीड्स बहुत ही तर्श के कहले मुद्य करन इसमें र misinformation पहुत है में शो खुड़पन канал दूस अ करने नक करने हैं छिर्ट करशा डॉपन खा में तो हैं पारमारे का था जदेर